तो भैया कितनी Patties बेच लेते हो आप रोज की?
1800 Patties बेचते हैं अपन।
तो नमस्कार, आपका स्वागत है Foodie bhartiyaa चैनल के Kota Foodseries के थर्ड एपिसोड में। तो सलमान भाई को मेरा सलाम। और आज हम आपको लेके आए हैं इंदौर चाट भंडार पर, जहां के भैया फेमस हैं अपनी छोला patties को लेकर। तो आज छोला patties को देखकर आप भी खुद को कोटा जाने से रोक नहीं पाएंगे। तो ये भीड़ देखकर अंदाज़ा तो लगा ही लिया होगा कि कितनी फेमस है यहाँ पे छोला patties. तो इंतज़ार किस बात का, चलिए देखते हैं ये कैसे बनाई जाती है।
भैया क्या करते हो इनमें, ऐसे खोल के Patties को छोला डालते हो इसमें?
हाँ,
ये आइडिया कहाँ से आया आपको?
ये आइडिया हमारे पापा जी ने निकाला।
पापा जी ने, वो भी यहीं पे मतलब था या फिर कहीं और है आउटलेट?
यहीं है अभी वो, यही
अच्छा, तो ये कितने रुपए की है भैया छोला patties?
छोला चीज Patties है मात्र 15 रुपये।
15 रुपए की। आप कितनी तरह की Patties बनाते हो टोटल?
छोला चीज मैं 4-5 तरीके की Patties बना।
4-5 तरह की Patties.
ये मसाला,
तो इतना सारा अलग अलग तरह के मसाले आप डालते हो, पत्ता गोभी डालते हो Patties के अंदर, छोला डालते हो, ऐसी तरह की Patties हमारे जयपुर में बिल्कुल खाने को नहीं मिलती। ये सही में कुछ यूनिक और कुछ अलग है।
ये ग्रीन चटनी है, ये भुजिया चटनी है,
ये दो तरह की चटनी है।
ये हमारा टमाटो सॉस, हाँ
आपका खुद का बना, खुद का टमाटो सॉस है, मतलब ये बाहर शॉप से नहीं है, खुद ही ये घर पे बनाते हैं, चटनी मसाले सब कुछ, मेयोनीज,
ये मेयोनेज़, ये ऑनियन,
ऑनियन। मसाला Patties तो हमने भी वहाँ बहुत खाई है, लेकिन कुछ ये कुछ डिफरेंट है, इसमें बहुत कुछ डला है Patties में, नमकीन, भुजिया, छोला patties, वो भी इतनी अलग तरीके से।
ये भुजिया,
ये तो खाने कोटा आना बहुत ज़रूरी है।
ये हमारा स्पेशल।
और आपकी Patties में क्या स्पेशल है, मतलब जो बेकरी वाली Patties में नहीं है?
ये क्योंकि अपन खुद ही बनाते हैं, इसमें बिना अंडे का Patties है, बिना स्प्रिट का Patties है, इसलिए अपन का Patties ये छोला patties कोटा के अंदर कोई भी नहीं बनाता अपन के अलावा इसको।
आपका स्टाइल भी अच्छा है अपन के अलावा, मुंबई टाइप।
हाँ, thank you.
Finally हमारी छोला patties, जिसमें छोले के अलावा बहुत कुछ भी है, लाइक पत्ता गोभी, प्याज वगैरह, मेयोनीज, सॉस, सब कुछ है इसमें छोले के अलावा। तो चलो देखते हैं इसको एक बार। ये देखो आप, इसमें मेयोनीज सॉस, पत्ता गोभी, प्याज, नमकीन, मतलब मैं क्या क्या बोलूँ, बहुत कुछ है। अब इसको खाना एक संघर्ष है, तो चलो ट्राई करके देखते हैं। ओहो, मसाला Patties मैंने इतनी खाई है, एक डिफरेंट किक है इसमें, मतलब मुंह गंदा हो सकता है लेकिन टेस्ट बहुत ही ज़्यादा ऑसम है। लाइक इसमें ये जो इतने फ्रेशली बेक्ड छोलों का टेस्ट है ना वो ऑसम है। और Patties आपको है ना ऐसे नहीं मिलेगी जैसे बेकरी पे मिलती है, क्योंकि ये Patties घर पे बनी है, इसमें कोई एक्स्ट्रा स्प्राइट वगैरह यूज़ नहीं हुआ, विद इन 1 डे ख़राब हो जाएगी। और इतना सही है छोले को फ्रेशली बेक करके, और जो ये Patties में डालते हो, Patties इतनी फ्रेश है, लाइक वो चिपक भी नहीं रही मुंह में, मतलब परफेक्टली रिकमेंडेशन है। अगर आप कोटा आ रहे हो तो ये ट्राई किया बिना आप नहीं जा सकते। मोस्ट फेमस इंदौरी चाट भंडार ऑफ कोटा है ये।